सुबाज नगर थाना पुलिस ने चैन सनेचिंग के मामले में क्या खुलासा, मा बेटे सहीत एक अन्नी को क्या गिरफतार, अक्सर कहा जाता है कि मा अपने बेटे को पल लिख कर एक काबिल इंसान बनाने का सपना संजोय रखती है, मगर कपड़ा नगरी बिलवाडा में इसक कुछ उल्टा ही वाक्या देखने को मिल रहा है, जब बिलवाडा की सुबाज नगर थाना पुलिस ने एक चैन सनेचिंग मामले का खुलासा किया, तो पूछताज में पुलिस कुद हैरान हो गई, चैन सनेचिंग करने वाले युवक को उसकी मा दुवारा ही इस अपरात के दलदल में धकिला ही नहीं गया, बलकि मा दुवारा बार बार चैन सनेचिंग करने के लिए मोटिवेड भी किया जा रहा था, आलंकि इस मामले में पुलिस ने मा बेटे साहित एक अन्य युवक को गिरफतार कर लिया है, जिससे पुलिस पोश्टाज कर रही है, जिसमें औ महिला और दो लड़कों को गिरफतार किया, पुलिस दुवारा पुश्टाज में सामने आया कि महिला दुवारा अपने बेटे और उसके दोस्त को चैन सनेचिंग के लिए बढ़ावा दिया जाता था, बील वड़ा शेहर में कुछी दिन पूर गुलाब पेट्रलपम के प चैन सनेचिंग की वारदाताइं बढ़री थी, जिस पे जिला पुलिस अदिक्षक मौदे, एडिशनल एसपी मौदे और सियो साब के नेतरतों में थाना जापर एक टीम गटित की गई, और जो बदमास इस तरह की वारदाताइं कर रहे थे, उनके सीसी टीवी फुटेज, म हमारे यहां पूरो में एक गुलाब पेट्रोल पंप के पास जो चैन सनेचिंग की वारदात हुई थी, उसका खुलासा हुआ है, अगरी मनसुंदान जारी है, साथ ही अन्य वारदाताओं का खुलासा होने की भी संभावना है, सर इसकी मा क्या करती थे इसके साथ, इसकी मा करती थी, इस नहीं अपने नाम से नहीं पावर बाइक जो बुलट मोटर साइकल है, वो खरीद के दिला रखी थी इसको जिस पर यह वारदात करते थे, तो मा अपने बेटों का अपरात की दुनिया में दखेल पी, हाँ, इससे यही लग रहा है,